नमस्कार, MP न्यूस कास्ट में आपका स्वागत है, मैं हुआ आपके साथ दीप्टी भट्टागर। आए शुवात करते हैं धन्भर के कुछ खास खबरों के साथ। जो काफी जर्ज़ हो गया था, इस मंदिर का चार वर्षों से निर्मान कार्य चल रहा है, गर्भगरा और मुख्य मंदिर का निर्मान हो चुका है, इसलिए मंदिर में राधारानी सरकार की पुनाह प्रान प्रतिष्ठा कराई जा रही है। बताया गया कि यह मंदिर 200 साल पूरा है जो जीर्ण शीर्ण हालत में हो गया था, मंदिर का निर्मान मुहले एवं नगर्वासियों के सहयोग के किया गया, अभी भी निर्मान कार्य जारी है। बताया गया था जारी है। यह में वह दो जारी है। यह में जारी ही यह में जारी है। मुंदों पी माला कले लेंड़ी मुंदों पी माला कले लेंड़ी मुंजा सोई चाले मत मुंदों पी माला क्या एक बाइण है मुंदों पाले मेंड़ी मुंदों पाले मुंदों पाले मेंड़ी फ्सक्राइण हुआ राईण है मंदिर की जय अर्चना दुवेदी इस मंदिर में बहुत अच्छे कारीक्रम होती रहे लेकिन कुछ समय से यह थोड़ा सा जीर्ण सीन हो गया था जिसके कारण से इसको नया बनाया गया है सभी लोगों के सायोग से, महलेवालों के सायोग से, कुछ और अन लोगों के सायोग से, ये मंदर आज बहुत अच्छे तरीके से बन गया है आज इधर कलब क्यात्रा निकाली गई है, आज से कारिकरम चालू है, 6-7 तारीक तक रहेंगे, लास्ट दिन भंडारा रहेगा और हम लोगों के सब्भागी की बात है, कि ये मंदर बन के तयार हो गया है और भगवान इसमें खिराजेंगे कि यहां राधा किसमी की मूर्ती है हनुमान जी दुरुगाजी संकर जिब मूर्ती है कि जिले में भी ऐसी मूर्ती नहीं है कि इतने सब्सक्राइब है कि यहां पूजन किया बरुण का और घट भर कर सभी लोग अपने सिर पर रखता लाएं आगे काई करम यह है कि आज चौक चक्र बनेगे और प्राता काल पूजन प्रारम होगा गडपति गवरी का पीठों का पूजन होगा सब का आभान होगा हनमान जी का दुरगा जी का संकर जी का जो भी देपता है सभी का आभान होगा पूजन होगा बंडारा साथ तारीक है और पांस तारीक को जलादिवास अनादिवास भलादिवास उस्पादिवास और मिश्टा नादिवास में रखेगे और 6 तारीकों हवन भगवान की प्रद्रश्चा पूना होती वो 7 तारीकों बंडारा हो जाए